जय माँ मरी आप सभी को। मरही मां उपासक में आप सबका स्वागत है। आशा करता हूँ माता मरी कृपा आप सब पर बनी रहे। चलिए आज एक और साधना पर बात करेंगे नवरात्र के विशेष पर्व पर। ठीक, जैसे कि आप जानते हैं ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर से नवरात्रि लग रही है, शारदीय नवरात्रि। तो इसमें सबसे अच्छी साधनाएं आपको हम दे रहे हैं। अब ये साधना जो है गंगा राम अघोरी जी के भाई की है, मनसा राम अघोरी जी। ठीक ठीक, मैंने बताया था कि वैसे तो मनसा राम अघोरी जी वो सब तामसिक रूप में पूजते हैं और तामसिक रूप में पूजने के बाद उनको मांस का भोग लगाते हैं, क्योंकि उनका नाम ऐसा है कि मनसा राम, सब उनको मनसा खाऊ बोलते हैं। लेकिन नहीं, मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि नवरात्र में कोई भी तामसिक साधना मत करिएगा, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हमने ये चीज़ कैसे निकाली कि गृहस्थ विद्या है, गृहस्थ लोग हैं, उसके बाद सात्विक करेंगे ये सारी चीज़ें, तो क्या इसका प्रतिफल मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। नवरात्र में ये सारी साधनाएं फलित होती हैं। ये नहीं कि आप उनको दारू ला के चढ़ाओगे, दारू का भोग लगेगा, लेकिन उसका आपको टाइम बताया जाएगा कब लगेगा। ठीक, आपको उसमें कम से कम तेरह माला जाप करने हैं पर डे। ये मंत्र पूरा शाबर होने वाला है, पूरा शाबर। और आप इसमें एक ही बैठक करेंगे, मतलब ये कि आप एक ही बार बैठेंगे, फिर उसके बाद तेरह माला होने के बाद ही उठेंगे। बीच में ये नहीं कि आपको कहीं जाना है या कुछ ऐसा उठना है, तो नहीं। घर पे आपको बताया जाएगा कि कैसे दिया लगाना है, कैसे चिमटा बनाना है इनका, या चिमटा नहीं है तो आप कैसे चिमटे का शेप बनाएंगे भभूत से, और वो सारी चीज़ें जब आपको बताई जाएगी, जब आप साधना करेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये एक्चुअल में शक्ति क्या है। तंत्र काट, मंत्र काट, ये सारे काट जो बोलते हैं, लोग बोलते हैं ना कि ये नहीं कट रहा, वो नहीं कट रहा, बाबा मनसा राम अघोरी, गंगा राम अघोरी, ये सब काट देते हैं, क्योंकि ये सारे एक ही भाई हैं। एक सौ साठ भाई मैंने बताया, तो ये एक सौ साठ भाई टोटल है, है ना, जिसमें मैं आने वाले समय पर बात करूंगा। आपको कपड़े कैसे लेने हैं, आपको कपड़े काले लेने हैं, आसन काला लगेगा इसमें आपका, ठीक, जासमन के फूल लगेंगे, भोग में आपको बताशे लगेंगे, लड्डू लगेंगे, ठीक, लौंग लगेगी, नींबू लगेगा, नारियल लगेगा, एक बाजूट लगेगा, लाल कपड़ा लगेगा, उसके ऊपर आप त्रिशूल बनाएंगे, एक चिमटा बनाएंगे, दीपक लगेगा, सरसों का तेल लगेगा, इत्र लगेगा। बाबा को सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है जनेऊ, जनेऊ भी लगेगा इसमें। फूल आप से फूल से एक उनकी चौकी सजाएंगे, तब आप ये जा कर के साधना करेंगे। आपको उसमें दिशा, आसन, मुख पूरा बताया जाएगा, क्योंकि अग्निकोण की साधना है। ठीक, अग्निकोण की साधना कई लोग ना जानते हो। अग्निकोण की साधना वो साधना होती है जिसमें सब उग्र शक्तियाँ चलती हैं। ठीक, इस कारण से उग्र शक्तियाँ इसमें चलेंगी तो आपको इससे बेनिफिट ये होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको गुस्सा आएगा या आप उग्र होगे, नहीं।
उग्र होना मतलब ये कि आप बड़ी से बड़ी तंत्रकाट मंत्रकाट कर लोगे। जो लोग बोलते हैं ना कि मेरा बिज़नेस व्यापार में बार बार मैं करवा रहा हूँ कुछ और वो थोड़े दिन ठीक रहता है फिर वो ख़राब हो जाता है, फिर थोड़े दिन ठीक रहता है फिर वो ख़राब हो जाता है, उनके लिए एक रक्षा कवच है। क्योंकि बाबा गंगाराम मनसाराम ये जितने भी भाई हैं, आप इनकी साधना करेंगे, सबसे बेस्ट चीज़ क्या होती है कि आप की आप इसकी साधना से खुद के ऊपर एक प्रोटेक्शन लेयर डाल लेते हैं। प्रोटेक्शन लेयर मतलब ये कि आपके घर में कोई भी तंत्र मंत्र नहीं लगेगा, कोसों दूर रहेंगे ये सारी चीज़ें, ठीक। यहाँ तक कि आपको सिगरेट तक इसमें नहीं देना है। जो भी दसवीं के दिन हवन होगा उसमें आप सिगरेट दारू पानी का भोग रखेंगे, ठीक। उसमें नौ के नौ दिन आप कुछ भी नहीं देंगे तामसिक, है ना। तो ये जो साधना रहेगी, आप सबसे पहले चालू करने के बाद आपको सिर्फ भयावह अनुभव होंगे, ये नहीं है कि भयावह अनुभव नहीं होंगे, लेकिन हाँ आपको वो समझाएंगे, संभालेंगे, ठीक। इस कारण से दृढ़ संकल्प करिएगा, उस पर भरोसा कर भरोसा करिएगा और बाबा आप पर कृपा बनाए रख कर रखेंगे, है ना। तो अब आते हैं कि ये साधना तो बता दिए, भोग बता दिए, साधना का दिन कौन सा करना है चालू, ट्वेंटी सिक्स से आपको चालू करनी है साधना, ठीक। नौ दिन साधना चलेगी, दसवें दिन हवन होगा कंडे और आँख के उपलों से, है ना, जो यहाँ पर उपले ही बोलते हैं शायद, है ना, कंडे वगैरह से आपको हवन करना है। आपको हवन पद्धति बता दी जाएगी कैसे आहुतियाँ देनी है, कितनी आहुतियाँ देनी है, ठीक। अगर आपको साधना चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर डला हुआ है व्हाट्सएप, उससे आप मेरे को मैसेज करके साधना ले सकते हैं। उसमें आप मैसेज करेंगे तो हम आपको इसकी दक्षिणा राशि बता देंगे। अगर आप दक्षिणा राशि देना चाहते हैं, ठीक, तो ये साधना करिए। जय माता मरी।